हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम and welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि how to create Facebook account. So let's get started. आप मेरे mobile phone की स्क्रीन पे देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरे पास ऑलरेडी फेसबुक की एप्लीकेशन मौजूद है। तो अगर अभी तक आपके पास mobile phone में फेसबुक की एप्लीकेशन मौजूद नहीं है तो आप सिंपली प्ले स्टोर पर जाकर इसे डाउनलोड कर सकते हैं। एंड अगर आपके पास ये मौजूद है तो आप सिंपली इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए मेरे पास ऑलरेडी मेरा एक अकाउंट मौजूद है, जबकि मैं इस वीडियो में आपको बता रहा हूँ कि how to create new Facebook account. तो इसके लिए हमें नीचे दिए गए बटन पर क्लिक करना पड़ेगा जो लिखा हुआ है आपके सामने क्रिएट न्यू Facebook account. मैं सिंपली इस पर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद आपके पास यहाँ पर नेक्स्ट का बटन आ रहा है। अगर आपका पहले से अकाउंट मौजूद है तो आप नीचे दिए गए लिंक पर क्लिक करेंगे या फिर आप सिंपली नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। तो हमें नया अकाउंट क्रिएट करना है, इसलिए मैं यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद मेरे mobile phone में जो जो अकाउंट्स ओपन है तो उसकी लिस्ट मेरे पास यहाँ पर आ रही है। मैं फिलहाल यहाँ पर नन ऑफ the above पे टच करता हूँ। Then उसके बाद आप लोगों ने यहाँ पर अपना first name and last name डालना है, तो मैं यहाँ पर एंटर कर देता हूँ। Then आपने सिंपली नेक्स्ट पे क्लिक करना है। यहाँ से आप अपनी बर्थ डेट और मंथ सेलेक्ट कर सकते हैं। बर्थ डेट और मंथ सेलेक्ट करने के बाद आपने सिंपली नेक्स्ट पे क्लिक करना है। Then उसके बाद आप यहाँ पर अपना जेंडर सेलेक्ट कीजिए। टच करने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। Then आपके पास यहाँ पर ऑप्शन आ रहा है कि आप अपना mobile phone यहाँ पर ऐड करना चाहते हैं साइन इन करने के लिए, या फिर आप ईमेल एड्रेस लिखकर यहाँ पर साइन अप करना चाह रहे हैं। तो मैं साइन अप पे क्लिक कर देता हूँ कि मैं यहाँ पर ईमेल एड्रेस से साइन अप करना चाहता हूँ। Then मेरे पास यहाँ पर ऑप्शन आ रहा है कि मेरे mobile phone में जो ईमेल एड्रेस मौजूद हैं मैं उनसे ही कोई अकाउंट क्रिएट करना चाह रहा हूँ। तो फिलहाल मैं एक डिफरेंट ईमेल एड्रेस इसमें लिखना चाह रहा हूँ। तो ये जो नीचे ऑप्शन दिया हुआ है यूज अ डिफरेंट ईमेल, मैं सिंपली इस पर टच करता हूँ। एंड इस पर टच करने के बाद मैं यहाँ पर अपना ईमेल टाइप करूंगा। ईमेल टाइप करने के बाद आपने सिंपली नेक्स्ट पे क्लिक करना है। Then उसके बाद आप यहाँ पर अपना पासवर्ड एंटर करेंगे। Then password enter करने के बाद आप सिंपली नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। Then आपके पास यहाँ पर दो ऑप्शन आ रहे हैं कि एक आप सिंपली साइन अप कीजिए and second sign up without uploading my contacts. अगर आप सिंपली साइन अप क्लिक करते हैं तो साइन अप पे क्लिक करने के बाद आपके पास जो आपके mobile phone के कॉन्टैक्ट्स हैं वो आपको सजेशन में नजर आ रहे होंगे कि आप उनको फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजें, उनसे कनेक्शन बनाएं। एंड अगर आप नीचे वाले लिंक पे क्लिक करते हैं तो आप डायरेक्टली अपने अकाउंट की तरफ चले जाएंगे। तो मैं साइन अप पे क्लिक करता हूं।
अब देखिए मेरे पास यहाँ पर एक पॉपअप विंडो आ रही है जिसमें मुझसे पूछा जा रहा है कि मैं अपने पासवर्ड को इस मोबाइल डिवाइस में सेव करना चाहता हूँ कि नहीं। मैं फ़िलहाल इसको नॉट नाउ कर देता हूँ। देन जो मैंने आपके सामने यहाँ पर ईमेल एड्रेस टाइप किया था, उस ईमेल एड्रेस पर इसने मुझे एक कोड सेंड किया है, तो इस कोड को मैं यहाँ पर टाइप कर देता हूँ। तो ये देखिए जी, मैंने अभी आपके सामने कोड एंटर कर दिया है एंड अब मैं यहाँ पर कंफर्म के बटन पे क्लिक करूँगा। कंफर्म पे क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह की विंडो आएगी जिसमें आपसे पूछा जाएगा कि आप अपनी प्रोफाइल पर कोई पिक्चर लगाना चाहते हैं। तो डेफिनेटली जब भी आप अपना कोई अकाउंट बना रहे हैं तो उस पर अपनी प्रोफाइल पिक्चर लगा सकते हैं। चूज फ्रॉम गैलरी पर मैं क्लिक करूंगा। देन देखिए मैंने यहाँ से गैलरी से पिक्चर सेलेक्ट कर दी है। मैं सिंपली इसको सेव करता हूँ। तो ये देखिए मेरे पास यहाँ पर जो मेरे mobile phone में कॉन्टैक्ट्स मौजूद हैं, यहाँ पर उन तमाम लोगों की मेरे पास सजेशन आ रही है कि मैं उनको ऐड करना चाह रहा हूँ। तो फिलहाल ये अकाउंट मैंने एक डेमो के लिए बनाया है तो मैं इसको स्किप कर देता हूँ। एंड अगर आप अपने फ्रेंड्स को ऐड करना चाहते हैं तो नीचे दिए गए बटन पे add friends पर आप क्लिक कर सकते हैं। यहाँ से चेक बॉक्स से आप उन अपने फ्रेंड्स की लिस्ट को सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं फिलहाल इसको स्किप कर देता हूँ, इसे स्किप कर देते हैं। देन यहाँ पर हमारे पास एक ऑप्शन आ रखा है कि जब भी अब मैं अपने mobile phone के अंदर अपने अकाउंट को लॉगिन करूँगा तो मुझे सिंपली अपने पिक्चर पर, प्रोफाइल पिक्चर पर टैप करना होगा, तो पासवर्ड लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये फेसबुक एप्लीकेशन का एक बहुत अच्छा फीचर है। मैं सिंपली इसको ओके कर देता हूँ। एंड यहाँ देखिए हमारे पास यहाँ पर फेसबुक का अकाउंट क्रिएट हो चुका है। अकाउंट क्रिएट करने के बाद हमारे पास कुछ अकाउंट की सेटिंग होती है। यहाँ पर राइट साइड पर देखिए आपको थ्री लाइंस नजर आ रही होंगी। राइट साइड टॉप पर आपने सिंपली इस पर टच करना है। टच करने के बाद सी योर प्रोफाइल पर जाएंगे। देन उसके बाद आपके पास यहाँ पर फेसबुक की तरफ से ही एक ऑप्शन आ जाएगा कि आपने अपनी प्रोफाइल को सेट करना है। तो अगर आप गेट स्टार्टेड पे क्लिक करते हैं तो फेसबुक की तरफ से ही आपसे क्वेश्चन पूछे जा रहे होंगे, आपसे कहा जाएगा अपना कवर फोटो वगैरह ऐड करें। तो मैं सिंपली यहाँ पर गेट स्टार्टेड पे क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पर ये देखिए मुझसे पूछा जा रहा है ऐड योर करंट सिटी, आप जिस भी शहर में रहते हैं यहाँ पर अपने शहर का नाम डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पर अपने शहर का नाम एंटर कर देता हूँ। देन सेव पे क्लिक कर लेते हैं। अब यहाँ मुझे एक ऑप्शन शो हो रहा है कि मेरी प्रोफाइल में इस तरीके से पोस्ट लिखी हुई नजर आएगी कि मैं कराची में मूव हो गया हूँ। तो फिलहाल मुझे इसको शेयर नहीं करना, मैं जस्ट इसको स्क्रॉल डाउन कर देता हूँ। एंड यहाँ पर मैं अपना होम टाउन टच करता हूँ, कराची पाकिस्तान। इसे ओके कर देते हैं।
देन इसको दोबारा से नेक्स्ट कर देते हैं। देन अब मुझसे पूछा जा रहा है कि मैं अपने स्कूल की यहाँ पर डिटेल डालूं, तो आप अपने स्कूल का नाम एंटर कर सकते हैं। मैं इसको स्किप कर देता हूँ सिंपली। देन अपने कॉलेज का नाम आप यहाँ पर एंटर करना चाहें तो कर सकते हैं, मैं इसको स्किप कर देता हूँ। देन उसके बाद ऐड योर कंपनी के ऑप्शन पे आप जिस कंपनी में काम कर रहे हैं उस कंपनी का आप नाम यहाँ पे लिख सकते हैं। मैं सिंपली इसको भी स्किप कर देता हूँ। देन यहाँ पर आपका मैरिटल स्टेटस पूछा जा रहा है कि आप सिंगल हैं, मैरिड हैं। मैं अगर इस पर टच करता हूँ तो टच करने के बाद मेरे पास ये देखिए इस तरह का ऑप्शन आ रहा है, एक ड्रॉप डाउन मेन्यू आ रहा है। तो जब मैं इस पर टच करूंगा, टच करने के बाद यहाँ पर मेरे पास लिस्ट आ रही है तमाम मैरिटल स्टेटस की। तो आपका जो मैरिटल स्टेटस है आप उसको टच कर सकते हैं। देन उसके बाद मैं यहाँ पर इसको सेव कर देता हूँ। देन मुझसे पूछा जा रहा है कि मैं अपनी यहाँ पर कवर फोटो ऐड करूँ जो मेरे पास प्रोफाइल पिक्चर के बैक साइड पर नजर आ रही है। तो मैं सिंपली चूज पिक पर क्लिक करूंगा एंड अपनी कवर फोटो ऐड करूंगा। तो कवर फोटो ऐड कर लेते हैं। तो ये देखिए जी, मैंने कवर फोटो ऐड कर ली है। देन उसके बाद आपने यहाँ पर सेव पे टच करना है। सेव पे टच करने के बाद जब मेरे पास मेरी कवर फोटो ऐड हो जाएगी, ये तमाम चीज़ें जो मुझसे फेसबुक ने पूछी हैं, मैंने इन तमाम चीज़ों के आंसर दे दिए, इन तमाम ऑप्शंस को फॉलो कर लिया। अब मैं यहाँ पर व्यू योर प्रोफाइल पे टच कर देता हूँ। तो अब देखिए जो बेसिक प्रोफाइल की इंफॉर्मेशन होती है वो मैंने तमाम यहाँ पर ऐड कर दी है। मैंने यहाँ पर अपनी बर्थ डेट डाल दी है एंड यहाँ पर अपना प्लेस डाल दिया है एंड प्रोफाइल पिक्चर और कवर फोटो डाल दी है। इसके अलावा आप यहाँ पर फर्दर डिटेल्स ऐड करने के लिए एडिट प्रोफाइल पे टच करेंगे। एडिट प्रोफाइल पर टच करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर आपकी और तमाम इंफॉर्मेशन पूछी जा रही है। आप जो इसमें डिटेल्स देना चाहें वो दे सकते हैं। यहाँ पर ये फेसबुक में एक और फीचर मौजूद है, ऑप्शन मौजूद है बायो का। आप जिस भी इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं, आप कोई जॉब कर रहे हैं, आप कोई स्टूडेंट हैं, तो यहाँ पर एक शॉर्ट बायो आप ऐड कर सकते हैं। मैं यहाँ पर ऐड कर लेता हूँ। फॉर एग्जांपल आप बिजनेसमैन हैं तो आप यहाँ पर बिजनेसमैन लिख सकते हैं, या फिर अगर आप स्टूडेंट हैं तो आप सिंपली यहाँ पर आप इस बता सकते हैं कि आप स्टूडेंट हैं, या फिर आप कह सकते हैं studying in X Y Z university या फिर कॉलेज। ठीक है। देन उसके बाद इन तमाम डिटेल्स को लिखने के बाद आपने सिंपली सेव करना है एंड यहाँ पर आपकी फेसबुक की प्रोफाइल बन चुकी है। सो आज की वीडियो में इतना ही। मैं उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला होगा। अगर आप पहली बार चैनल पे आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड बेल आइकन पे जरूर क्लिक कीजिए ताकि मेरे आने वाली न्यू वीडियोस की आपको अपडेट मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।